2022 में इंडिया में total 421 million online active gamer spot हुए थे और ऐसा एक्सपेक्ट किया गया था कि ये नंबर बढ़ के 2023 आते आते 442 मिलियन हो जाने वाला है। दुनिया में जितने भी फील्ड्स हैं उनमें से एक लौता ऐसा फील्ड जो कि अपना रंग और रूप बहुत तेजी से बदल रहा है जब से ये आया है मार्केट में, वो है gaming. I mean पिछले चार सालों के अंदर gaming ने जिस तरीके से इवॉल्व किया है उतनी तेज़ी से कोई और इंडस्ट्री इवॉल्व नहीं हुआ है। अब कुछ लोगों के लिए ये बात अच्छी है क्योंकि gaming इवॉल्व कर रहा है, नई नई चीज़ें आ रही है gaming के अंदर, gaming का मार्केट ग्रो कर रहा है और बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है, पैसा भी बहुत खूब कमा सकते हो gaming के मार्केट में आने के बाद। लेकिन एक चीज़ जो डरा रहा है वो है कॉम्पिटिशन। टू बी ऑनेस्ट, अगर आप पिछले कई समय से gaming में ऑब्जर्व कर रहे हो तो आपको पता है कि किस तरीके से कॉम्पिटिशन दिन ब दिन यहाँ पे बढ़ता ही जा रहा है। उस हिसाब से growth लोगों की बहुत कम होती जा रही है। जिस तरीके से 2021 या 20 में गेमर्स ग्रो कर रहे थे उस तरीके से 2022 में ग्रो नहीं कर पाए, 2023 में तो और भी ज्यादा कम लोग ग्रो कर पाए और 2024 आने वाला है अब और ऑलमोस्ट आ चुका है। तो अब वो पैंतरे नहीं चलने वाले जो पहले के टाइम पे गेमर्स यूज करके ग्रो कर रहे थे और अपना करियर सेट कर पा रहे थे। So it's a total strategy. और अगर आप gaming को इंडिया में एज अ बिजनेस नहीं देखोगे शुरू से आज के टाइम, तो शायद ही आप इस फील्ड में कुछ उखाड़ पाओगे। एंड बात तो तब और ज़्यादा बिगड़ जाती है जब आप गेम्स तो बहुत तगड़े खेल लेते हो, अच्छा खासा gaming कर लेते हो, आपको gaming में बहुत पैशन है, लेकिन आप गेम्स खेलकर ग्रो नहीं कर सकते हो, स्पेशली इन इंडिया। एंड क्योंकि मैं इस फील्ड के साथ बहुत दिनों से जुड़ा हुआ था, so I have that idea कि how things work in this particular field. आज हर घर में हर एक इंसान गेम खेलता है और वो भी ये चाहता है कि मैं भी ये सारे गेम्स खेलते खेलते इन्हें रिकॉर्ड करूँ, कमेंट्री कर दूँ और फिर अपलोड कर दूँ। बट ऐसे काम नहीं चलेगा 2024 में। Mister Beast gaming, PewDiePie, Mumbo Jumbo, Dan TDM, ये सारे फॉरेन gaming क्रिएटर्स हैं और वो भी बहुत सारे सब्सक्राइबर्स और फॉलोअर्स वाले। और अभी तो मैंने इंडिया के gaming क्रिएटर्स के बारे में नहीं बताया, यहाँ पे तो पता ही है कितने सारे हैं। टेक्नो गेमर्स हो गए, टोटल गेमिंग्स हो गए, लाइव इंसान, कैरी मिनाटी, कैरीज लाइव, और फिर उनके अलावा जो छोटे छोटे क्रिएटर्स आ जाते हैं या फिर आपके लेवल से ऊपर थोड़े जो है, आई मीन जिनके पास एक लाख, दस लाख, पाँच मिलियन इतने सारे फॉलोअर्स या फिर सब्सक्राइबर्स वाले हैं, वो भी आपके कॉम्पिटिशन में आ जाते हैं। और उसके अलावा भी बहुत सारे माइक्रो छोटे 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 जो दस बीस हज़ार पचास हज़ार ऐसे सब्सक्राइबर्स वाले हैं वो भी सारे आ जाते हैं कॉम्पिटिशन में। तो इन सब के बीच में ग्रो कर पाना is like next to impossible until and unless आप कोई अच्छी स्ट्रेटेजी यूज करो 2024 में। तो देखो, कुछ लोग अभी भी पूछते रहते हैं कि क्या आज भी gaming चैनल्स वर्थ it है बनाना, क्या ये काम करेंगे नहीं करेंगे। तो मेरे से जब भी पूछोगे मैं तो कहूँगा हंड्रेड परसेंट येस, बट उसके लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है। पहली बात तो सब कुछ छोड़ छाड़ के मत आ जाओ ऐसा सोच के कि आज मैं आ गया, कल से लाइव स्ट्रीमिंग स्टार्ट, परसों से सुपर चैट आना स्टार्ट हो जाएगा, फिर उसके बाद मोनेटाइजेशन ऑन हो जाएगा और सब कुछ से पैसे ही पैसे आएंगे, ब्रांड वगैरह सब आने लगेंगे। तो ये सब सोच अगर लेके आ रहे हो, you are doing a mistake. अगर आप एक स्टूडेंट हो then focus on your study, job की तलाश करो, जॉब ढूंढो, स्किल्स गेन करो, और उसके बीच में अगर कभी भी खाली टाइम मिल जाए तो उस टाइम को यूटिलाइज करो इन सभी चीज़ों में। ऑलराइट, तो सबसे पहले focus on your target audience, not a particular game. So देखो, जब आप एज अ गेमर एक यूट्यूब चैनल ओपन करते हो तब आपके पास गेम्स के बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं कि मैं ये गेम खेलूँ, वो गेम खेलूँ, वो भी खेलूँ, हज़ारों गेम्स आप खेल सकते हो। लेकिन जब आप एक हफ्ता देखोगे कि इस गेम की पॉपुलैरिटी बहुत है, फिर एक हफ्ते बाद जब उसकी पॉपुलैरिटी थोड़ी डिक्रीज हो जाएगी, आप सोचोगे कि चलो क्यों ना मैं माइनक्राफ्ट खेल लेता हूँ थोड़ा बहुत। पहले आप खेल रहे थे कोई गेम, मान लो कि पबजी, बीजीएमआई हो गया, कोई भी गेम खेल रहे थे। उसके बाद एक हफ्ते बाद आपने देखा कि अचानक से मैंने, मैं ना खुद भी बर्नआउट फील करने लगा हूँ, तो चलो ना माइनक्राफ्ट खेल लेते हैं या जीटीए खेल लेते हैं। उसके बाद आपने देखा यार क्यों ना मैंने इतने सालों से जिस गेम को खेलता आया हूँ मैं, मान लो कि मैं फ्री फायर खेल रहा था या फिर वैलोरेंट खेल रहा था और उसमें मेरा रैंक बहुत ज़्यादा हाई था, तो चलो क्यों ना उसके मॉन्टेजेस अपलोड करके देखते हैं। तो ऐसे करते करते आप बाय the time अपने गेम्स को भी बदलते रहते हो, जिसकी वजह से ना आपकी कभी भी एक कोर ऑडियंस बिल्ड नहीं हो पाती है और आपकी ऑडियंस ठीक नहीं कर पाती है कि आपको किस तरीके से देखना है, किस चीज़ के लिए आप बहुत ज़्यादा मशहूर हो, क्या करते हो आप। But instead of focusing on this, आपको एक पर्टिकुलर ऑडियंस पर फोकस करना सबसे बेटर ऑप्शन रहेगा। जब आप अपनी ऑडियंस को समझ जाते हो कि उनको किस तरह के कंटेंट देखना पसंद है, उस टाइम पे गेम्स के ऊपर डिपेंड होना बंद कर देते हो। और इस बीच में एक सच्ची बात बताऊँ, इंडिया में ना most of the audience games के लिए नहीं आते, वो आपको देखने आते हैं कि आप कैसी हरकतें कर रहे हो, आप एंटरटेन कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो, कॉमेडी, जोक्स, मीम्स वगैरह हज़ारों चीज़ें लगा दो, वो गेम नहीं रह जाती, फिर वो मजाक बन जाता है। अब अगर वो मजाक ही देखना पसंद करते हैं फिर तो आप now the second point is get the right equipment for your gaming YouTube channel. अब देखो ये बहुत ज़्यादा मैंडेटरी हो गया 2024 आते आते, पहले तो फिर भी चल जाता था, पर आज के टाइम एक अच्छा पीसी ले लो gaming वाला, एक अच्छा कैमरा होना भी ज़रूरी है। अगर मिररलेस या डीएसएलआर नहीं हो पा रहा है तो एटलीस्ट एक अच्छा फ़ोन कैमरा जिससे आप शूट कर पाओ, और एक अच्छा माइक्रोफोन, जैसे मेरा यहाँ पे मैं माइक्रोफोन यूज़ कर रहा हूँ, ऐसे ही एक माइक्रोफोन होना ज़रूरी है ताकि आवाज़ जो है ना वो क्रिस्टल क्लियर जाए आपकी ऑडियंस तक, एंड then एक अच्छी लाइटिंग सेटअप, वरना कुछ ऐसा सीन हो जाएगा और लोग क्या ही देखेंगे फिर। अब जो नेक्स्ट पॉइंट है वो in my point of view one of the most underrated tip या फिर एडवाइस होने जा रहा है 2024 के लिए, जो आपको डेफिनेटली फॉलो करना चाहिए, वो है avoid let's play trap. Let's play games सबसे ज़्यादा ईजी होते हैं बनाने में यूट्यूब में, इसीलिए इनमें कॉम्पिटिशन भी बहुत ज़्यादा होता है। बस आपको अपना कैमरा ऐसे सामने रखना है, अपने पीसी के सामने या फोन के सामने ऐसे बैठना है। So hello guys, we are going to play this game. Hello guys, आज हम खेलने जा रहे हैं ये गेम, और खेलना बस शुरू कर दिया हमने गेम। बस हम थोड़ा बहुत कमेंट्री करते जा रहे हैं, गेम खेल रहे हैं, और इसी को ज़्यादा कुछ अपलोड मतलब एडिट वगैरह नहीं करना रहता है। नॉर्मली कट्स वर्ड्स लगा के थोड़ा बहुत अगर चाहो तो म्यूजिक ऐड कर सकते हो और फिर अपलोड कर दो, that's it. ये आज से 2 साल पहले भी ठीक था, लेकिन अब के टाइम में ये चीज़ करके आप ग्रो तो नहीं कर सकते हो, at least until and unless आप एक पॉपुलर क्रिएटर हो। अगर आपके डिसेंट सब्सक्राइबर्स है, I mean 5 million 10 million, तो फिर आपके इनिशियल अच्छे खासे व्यूज आ जाएंगे अगर आप let's play भी करोगे तब भी। लेकिन अगर आप ग्रो के बारे में सोच रहे हो, ग्रो करना है आपको गेम्स खेलकर, तो शायद let's play is not the best option for you. देखो 100 में से 99 लोग गेम्स खेलना प्रेफर करते हैं, बस ओनली गेम्स खेलते जाओ, कमेंट्री वगैरह थोड़ा बहुत बातचीत कर लो और उनको अपलोड कर दो, और ये सबसे ईजीएस्ट वे है। तो अगर हर कोई बंदा वही कर रहा है तो ऑडियंस भी तो सबको नहीं देखने वाली है ना, वो एक ही को देखेंगी जो एक थोड़ा बहुत अलग कर रहा है। और इसीलिए इंडिया में gaming असलियत में मैं जो बता रहा था कि एंटरटेनिंग कैटेगरी में है, ना कि एक प्रॉपर gaming तरीके से यहाँ पे gaming चलता है। बहुत कम ही लोग हैं जो gaming प्रॉपरली करते हैं और इसीलिए उनको उतने लोग जानते नहीं है उस तरीके से। सो लेट्स प्ले करना मज़ेदार तो है डेफिनेटली और बनाना भी बहुत कंपेरेटिवली आसान है, लेकिन आपको ये growth नहीं दिलवा सकता है। सो अगर आप ग्रो करना चाहते हो सो मेक श्योर कि आप tutorial kind of videos upload कर सकते हो, आप गेम रिव्यूज़ बना सकते हो, आप गेम एनालिसिस बना सकते हो, इवन आप गेम न्यूज़ तक बना सकते हो जैसे लेजी असेशन करता है वैसे ही। यहाँ तक कि आप स्पीड रन्स, हैक्स, ये टाइप्स के वीडियोस भी बना सकते हो जो कि एक्चुअली में लोग देखते हैं बहुत ज़्यादा। अब the next point is join a gaming community to find YouTube video ideas. Maximum लोग चैनल शुरू कर देते हैं लेकिन उनको उसके बाद पता नहीं रहता है कि हमें इसके बाद अपलोड क्या करना है, क्या अपलोड करना सही रहेगा, कौन सा ट्रेंडिंग चल रहा है, जस्ट because कि उनको उनके कम्युनिटी के बारे में कोई अपडेट ही नहीं रहता है। और क्योंकि नेटवर्किंग आज एक बहुत बड़ी चीज़ हो चुकी है, तो 2024 में अगर आप अपनी कम्युनिटी में जहां पर भी आप काम कर रहे हो उसके रिलेटेड अगर आप खबर नहीं रखते हो, ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हो सकता है आपके लिए, not only in this particular gaming community but आप किसी भी फील्ड में काम कर रहे हो, कहीं पर भी काम कर रहे हो, आपको हर एक में अपडेटेड रहना बहुत ज़रूरी है, because ये एआई का दौर है दोस्त। अगर आप नहीं रहोगे तो आप नहीं बचोगे। देखो, हम में से हर कोई चाहता है कि हम अकेले काम करें, अकेले ग्रो करें, और इसी चक्कर में कई बार आप लोग दूसरों की बातें सुनना बंद कर देते हो, या फिर वो क्या कर रहे हैं, क्या आपके बिजनेस में कौन कॉम्पिटिटर है, आप किन से कॉम्पीट कर रहे हो, वो देखना भी बंद कर देते हो, क्योंकि आपको बस खुद के लिए पड़ा हुआ है कि मैं बस बना दूंगा, ये बना दूंगा, और क्रिएटिविटी के पीछे भागते हो। क्रिएटिविटी इज नॉट लाइक कि आप बस सोचोगे आपके दिमाग में कुछ अनोखा आइडिया आ जाएगा। आप एक प्रोसेस के थ्रू गुजरते हो, आप कॉन्सिस्टेंटली काम करते जाते हो और करते करते वो क्रिएटिव चीज ऑटोमेटिकली आ जाती है। So don't run behind creativity, instead focus on your work and do it consistently.
क्या बात है।
The next point is upload weekly gaming videos. अब इस चीज़ को बोलने के पीछे मेरा दो दो रीजंस है। सबसे पहला तो आप अपने टाइम को फालतू का ज़ाया मत करो ये सोचकर कि मैं अगर पाँच पाँच वीडियोस अपलोड कर दूंगा पूरे यूट्यूब में तो मैं फेमस हो जाऊंगा बहुत ज़्यादा। यूट्यूब का प्रॉपरली सिस्टम है कि अगर आप एक वीडियो अपलोड करते हो या फिर पांच वीडियो अपलोड करते हो, यूट्यूब सेम टाइम पे सेम चीज़ें ही रिकमेंड करेंगी। अगर आप एक महीने बाद भी अपलोड कर रहे हो तो आपकी वीडियो रिकमेंडेशन में जाएगी। ये ख्याल छोड़ दो कि अगर मैं ज़्यादा अपलोड करूंगा तो शायद मेरे वीडियो ज़्यादा शो होंगे फीड पर या वो ज़्यादा रिकमेंडेशंस में जाएंगे, ऐसी बात नहीं होती है। सबसे मेन बात एक और है कि अगर आप जल्दी जल्दी अपलोड करोगे तो कई बार आप बहुत ज़्यादा बर्नआउट फील करने लगोगे। आप जल्दी में बहुत एक्साइटमेंट जो आपकी पहले रहती है, मोटिवेशन जो आपका रहता है, वो आप खो बैठोगे बहुत जल्दी जल्दी। हम एक्साइटमेंट में स्टार्ट तो कर जाते हैं, फिर दस वीडियोस बनाने के बाद जब हम देखते हैं यार कुछ भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है, फिर हम काम करना छोड़ देते हैं। So instead going fast, make it a slow process. आप अगर हफ्ते में एक वीडियो डालोगे तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप एफर्ट डाल रहे हो और आप धीरे धीरे काम करे भी जा रहे हो। और क्योंकि ये आपका एक कोई सस्टेनेबल इनकम सोर्स नहीं बना है अभी तक या फिर आपका कोई बिजनेस नहीं बना है, सो that आप इस पर उतना ज़्यादा रिलाई भी नहीं करोगे कि चलो हम इस पर काम कर रहे हैं। और डेली अगर आप एज अ स्टूडेंट या फिर जॉब पर्सन, आप जो भी प्रोफेशनल अगर आप कोई भी काम करते हो तो आपका उतना टाइम ज़ाया भी नहीं होगा। आप एक, एक हफ्ते में कंटेंट प्लान कर सकते हो, आप बना सकते हो और टाइम लेकर अच्छा खासा एक हफ्ते में एक वीडियो अपलोड कर भी सकते हो। So it will not be hectic for you. Research before you press the record button. आप में से मैक्सिमम लोगों के दिमाग में जब भी कोई वीडियो आइडिया आ जाता है या फिर जब भी कोई वीडियो शूट करने का मन करता है, आप तुरंत क्या करते हो, रिकॉर्ड का बटन दबा देते हो और चलो भाई रिकॉर्ड करने बैठ जाते हैं। और फिर दो मिनट आप कुछ ना कुछ तो थोड़ा बहुत भी बोल जाते हो, फिर आपका दिमाग काम करना बंद कर देता है because you don't have any kind of idea कि आप इसके बाद बोलोगे तो बोलोगे क्या। आपके पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं है, रिसर्च भी आपने कुछ किया नहीं है, आपके दिमाग में बस जस्ट थॉट आया और आपने बस बना दिया। बट ऐसा करने से नहीं चलेगा। 2024 है दोस्त, आप लोगों के टाइम को लेकर ऐसे खेल नहीं सकते हो। जब कोई भी आपके वीडियो में प्रेस करके आ रहा है तो उनको वो चीज़ आप दो जो वो एक्चुअली में देखने आए हैं, जो चीज़ उनको मिलना ज़रूरी है। और ये सिर्फ gaming के लिए नहीं बता रहा हूँ, बल्कि हर एक फील्ड के लिए बहुत रिक्वायर्ड है। एंड ऑल्सो मेक श्योर कि आप जो वीडियो बनाने जा रहे हो उससे पहले आपने उस वीडियो का टाइटल एंड थंबनेल दोनों ही सिलेक्ट करके रखा है। आपको पता है कि आप क्या थंबनेल देने वाले हो और कौन सा टाइटल आपका होने वाला है। इससे आप वीडियो में और ज़्यादा एक्यूरेट बन जाते हो, पूरे वीडियो में आप उस टॉपिक से बाहर भटकते नहीं हो उतना ज़्यादा। So yeah I hope this video help you a lot. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो डेफिनेटली लाइक कर देना, कमेंट कर देना, बताना क्या आप 2024 में एज अ गेमर कुछ ख्याल लेके जा रहे हो कि आपको एक चैनल स्टार्ट करना है। अगर आपके दिमाग में ऐसा ख्याल है तो मुझे कमेंट करके बताओ। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए यार चैनल को SUBSCRIBE कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए signing out, see you, love you all.